ऑफ पार्लियामेंट है और डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के पॉलिटिकल एडवाइजर भी हैं। आपका अभिनंदन है सर। सबसे पहले सुधांशु जी, आ, दिल्ली की लड़ाई आप रस्म अदायगी के लिए लड़ रहे हैं, ऐसा कई विश्लेषक मान रहे हैं।
देखिए, हमारे ऊपर बड़े विचित्र आरोप लगते हैं। कभी कभी तो कहा जाता पूरी सरकार कूद पड़ती है हर स्टेट के चुनाव में, फिर कहा जाता रस्म अदायगी के लिए लड़ रहे हैं। अरे हम तो वो पार्टी हैं जो लड़ते लड़ते यहाँ तक पहुंचे हैं और 60-70 साल का हमारा संघर्ष है, कोई झटके में नहीं पहुंचे हैं। कभी अप्रासंगिक पार्टी थे, प्रासंगिक हुए, महत्वपूर्ण हुए, गठबंधन का नेतृत्व किया, आज स्पष्ट बहुमत की सरकार है। दिल्ली की जनता के साथ जो कुछ पिछले पांच वर्ष में हुआ है, उन्होंने कहा ना कि काम बहुत अच्छा किया है। दिल्ली की जनता ने देखा है कि पांच साल केजरीवाल जी की सरकार ने काम किया है या काम तमाम किया है, उसके मद्देनजर हम लड़ाई लड़ रहे
जी आ, Sanjay Singh जी, आ, पिछली बारी आप लोग चुनाव लड़े तो बहुत बड़ी जीत मिली, इस बार आपको उससे भी बड़ी जीत की उम्मीद है या फिर आपको लगता है कि इस बार स्थिति आपकी उतनी बेहतर नहीं होगी?
देखिए, मुझे लगता है ये तो तय करना जनता के ऊपर है। जनता लोकतंत्र में मालिक है, वो तय करेगी कौन जीतेगा कौन हारेगा। लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूँ कि 70 पॉइंट का हमारा घोषणा पत्र था 2015 में और वादे से ज्यादा काम केजरीवाल जी ने करके दिखाया है।
जी,
200 यूनिट बिजली फ्री, पानी 20,000 लीटर फ्री, माताओं बहनों की बस की यात्रा फ्री, फरिश्ते योजना में लाखों का इलाज फ्री, दवाएं फ्री, ऑपरेशन फ्री, दिल्ली के अंदर जवान की शहादत पर 1 करोड़ की सम्मान राशि और किसान की फसल बर्बादी पर हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मुआवजा पचास हजार रुपए हेक्टेयर मुआवजा देना, बुजुर्गों के लिए तीर्थ यात्रा हो, चाहे मजदूरों की मजदूरी दोगुना करना हो, चाहे विधवा विकलांग और वृद्धा की पेंशन दोगुना करना हो, इतने सारे काम हर वर्ग के लिए करके हमने दिखाए हैं। मुझे लगता है दिल्ली की जनता 2015 का रिकॉर्ड 2020 में तोड़ने जा रही है और इस प्रकार का साफ संकेत, इस प्रकार का साफ संकेत मिल रहा है।
यानी आप कह रहे हैं सत्तर में से सत्तर। देखिए, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री आए थे, उन्होंने बोला सत्तर में से सत्तर, यानी एको इनके पास नहीं आएंगी,
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि जब परिणाम आएंगे तो चौंकाने वाले परिणाम आएंगे। दिल्ली की जनता खुद से अपना रिकॉर्ड तोड़ेगी।
खुद से अपना रिकॉर्ड तोड़ेगी।
नंबर का, नंबर के लिए मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूं, जनता मालिक है, जनता को तय करना।
पर उप मुख्यमंत्री ने दिया नंबर, पर उप मुख्यमंत्री ने दिया नंबर।
लेकिन जितना काम, जितना काम निश्चित रूप से जो वातावरण आज की तारीख में है वो एक तरफा एक पक्ष में, अ, लग रहा है बिल्कुल साफ तौर पे। और निश्चित रूप से आप ये देखिएगा, आज जो समर्थन है, आप 50 लोगों से पूछिए, 45 आदमी आपको आम आदमी पार्टी के कामों की प्रशंसा करता हुआ मिल जाएगा।
जी जी आ, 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 वो कह रहे हैं कि चौंकाने वाले परिणाम आएंगे और आप कह रहे हैं काम तमाम कर दिया इन्होंने दिल्ली का, इन्होंने बोला हमने तो काम ही काम कर दिया, विपक्ष का काम तमाम कर दिया।
हैं। देखिए, इन्होंने बिल्कुल सही कहा है। जब से केजरीवाल जी मुख्यमंत्री बने हैं, दिल्ली के लोग चौंक ही रहे हैं, चौंक चौंक के देख रहे हैं कि ये क्या से क्या होता चला जा रहा है। और अगर आपकी तरफ ही देखें तो दो बार तो ये भी चौंक चुके हैं, चौंकाने वाले परिणाम आ चुके हैं।
लोकसभा का चुनाव और नगर निगम। राष्ट्रीय स्तर के विषय लोकसभा के चुनाव में आते हैं और विशुद्ध स्थानीय स्तर के विषय नगर निगम के चुनाव में आते हैं। तो दोनों ही के जो परिणाम हैं वो कहीं भी ये तो संकेत नहीं दे रहे हैं कि आम आदमी पार्टी में दिल्ली की जनता का वह विश्वास है जो 2015 में मेरे विचार से भारत के इतिहास का सबसे बड़ा बहुमत मिला था। पंचानबे प्रतिशत का बहुमत आज तक राजनीतिक इतिहास में भारत में किसी पॉलिटिकल पार्टी को नहीं
एक एक, एक सवाल सुधांशु जी, आपको इंटरवीन कर रहा हूं। एक सवाल, जो आपकी स्थिति केंद्र में थी जब नरेंद्र मोदी के नेतृत्व पे आप चुनाव लड़ रहे थे, वो इनकी स्थिति दिल्ली में है, ये सही नहीं है?
देखिए
आपके पास चेहरा नहीं है दिल्ली के अंदर, आज इनके पास चेहरा है और मजबूत चेहरा है।
देखिए चेहरा नहीं, नहीं देखिए इन्होंने जब केंद्र में चुनाव लड़ने की बात कही थी तो मेरे विचार से, हाँ मैं उसी पे आ रहा हूं।
मैं आपसे दिल्ली पे सवाल पूछ रहा हूं।
देखिए एक नवोदित पार्टी थे, नवोदित पार्टी के अंदर एक बाल सुलभ उच्छृंखलता थी जिससे इनसे कई सारी गलतियां हो रही थी। इन्होंने एक दो गलती तो स्वीकार भी की थी। उनचास दिन की सरकार चलाई, उसके बाद कहा था यहाँ हमसे गलती हो गई, कांग्रेस से समर्थन नहीं लेना चाहिए था। हमने सड़सठ साल के इतिहास में कभी गलती स्वीकार नहीं की, क्योंकि जब आप धीरे धीरे बढ़ते हैं तब आगे बढ़, फिर ये जाके सीधे राष्ट्रीय चुनाव लड़ने लगे। फिर अब ये इन्होंने अपने को रिकंसाइल किया यथार्थ में, जिसे कहते हैं ना अक्ल आती है जहां में ठोकरें खाने के बाद और रंग लाती है इना पत्थर पे घिस जाने के बाद। तो अब इनको यह बात समझ में आई। हमारी और दिल्ली में स्थिति क्या, हमारा वोट प्रतिशत वही था जो 2015 में वोट प्रतिशत हमारा।
जी जी।